नमस्कार नीज क्लिक में आपका एक वर फिर स्वागत है हम लोग अभी मौजूद हैं नासिक बुंबे हाईवे के पास वासिंदी में जो इद का मैदान है जा किसान लॉंग मार्च का इस्थाई पराव पड़ा था जा किसान दो दूने से रुके हुए थे और कल सरकार रात म की सभी मांगों को पूरी तरह से माल लिया है उसके बाद आज इन किसानों ने अपना आंदोलन इस्थागित करने का एलान किया है इनका कहना सरकार ने इसका अधिकतर मांगे माल लिये और इस सरकार ने इसका जमीन पर इंप्लिमेंटेशन भी शुरू कर दिया है इसलिए यह लोग अपना अंदोलन इस्थागित कर रहे हैं और यहां से अपने घरों की तरफ जाएंगी इस किसान अंदोलन में जो नेता थे जो किसान मजदूर दोनों नेता हो थे उनसे बात करके समझने का कोशिश किया यह है उसने शकारात्मक मानी है और वो अमल बजाओने के लिए उदर अपना प्रशाशन को काम पे लगा दिया है और उसका संदेश हमें आया है इसलिए हमने अंदोलन स्थागित करके हम वापस चल रहे है हम लोग लगात्ता रासका चटवा दिन है हम दिंडो दिस से लेके श इस सभा के अंदर हमारा किसांस लॉंग मार्च का जो प्रतिनीदी मंडल था उन्होंने जो हमारी मांग रखी थी विदी मंडल के अंदर जो चार बजे कल विदी मंडल का आमका चालू हुआ परसो चालू हुआ दो तीन दिन लगात्तार विदी मंडल में हमारा प्रतिनीद मंत्री जो है इन्हों ने अपने क्लेक्टर से ओर निकाला और अपने और निकालकर आमारे गमें जो में तलठी इसलिए हमने लॉंग मार्च यहां रूख दिया है अब हम हमारे गौपे वापस जा रहे हैं इस जीत की क्या संदेश है जो कि एक बहुत बड़ा जीत है जहें हमें किसान ने सारी मांगे सरकार ने मानी है और उसके बाद आप लोग वापस जा रहे हैं इंप्लिमेंटेशन तक शुरू हो गए है बता रहे हैं हम जो हमारी जो मांगे थी हमारी प्रमुक मांगे थी चौदा मांगे थी उसके हंदर हमारी पहली मांग थी कि जो किसान अपना पैज बोता है वो किसान को दहजार रुपया एक पिंटल से दर्म मिलना चाहिए वो किसान को 600 रुपिया अनुदान मिलना चाहिए किसान बज जाए और भी कोई फसल है जैसे कपास है स्वय भी नहें और दूद है अंडी है पनिर है इन किसानों को इसका मुआजा अच्छी तरह मिलना चाहिए भी हमारी मांग थी सब्सक्राइब जाए इसका 40 सार्च से उपर जाने के बाद पगार बंद हो जाता था वो अबी चालू रहेगा इन मारी मांग मान ली है इसी के साथ हमारा आशा वरकर्स है अंगन वैडिये इनकी भी हमने मांग रखी है रेशन कार्ट के हमारी मांग है जहां तक बनकम कामगार जो है हमारा उनका भी जो मांग था ओभी इननों ने मान लिया उस पर इंप्लेमेंट चालू हो गया है कि अवे रोजगार हमी का जो यह लौंग मार्ज जो निकला था ऐसा लौappe 2018 को भी निकला था किसानों की जो मांगे है जो देश भर में दुनिया भर में ऐसे यह है अर बन फीपल का किसी भी गवर्मेंट का ध्यान की कसानों की तरफ नहीं जाता वो गाव में रहते है इसलिए ऐसे मोर्चे करने पड़ है वो वापिस लेने पड़े तो ऐसे ही जो अभी किसानों का अंदुलन अभी स्टेगनेट होता है ऐसा लोग बोलते हैं उनको यह इस आंदुलन से और प्रेरना मेनेगी और राज्य राज्यों में ऐसे आंदुलन फिर से खड़े होंगे और सयुक्त किसान मोर्चा होगा या किसान कोडिनिशन कमिटी होंगी इसके तरश पर और बड़े बड़े आंदुलन होंगे जिससे किसानों की मांगे और उनके सावालों का हल मिल सकता है हमारे साथ अभी जो किसान लॉंग मार्च में सुरुआ से सामिल रहे मजदूरों के नेता बील करार साब हैं जो सी आईट्यू राज्टू पाद्यक्ष भी हैं और इस किसान मोर्चे के साथ भी संगर्ज में सामिल ते इसमें मजदूरों कभी-कभी मुद्दे थे जिसका हमें समाधान हुआ है तो करार साब यह पूरे जो सरकार ने आश्वासन दिया है अलो लाइन मजदूरों का देखो यह लॉंग मार्च साथ दिन से चल रहा था हमने 14 मांगे सरकार की तरफ किया था उसमें से मेजॉरिटी मांगों के बारे में बहुत यह अच्छी चर्चा ह हो गई और सरकार को यह मांगे माननी पड़ी है फोरेस्ट राइट आग के अमल बजावनी का बड़ा सवाल था उसके बारे में भी सरकार ने एक सकारात्मग बोमिका लिया है और उसमें जो भी दिक्कत है उसको स्टेडी करके उसको दुरुस करने के लिए कमिटी बना यह जिसमें अपने मार्क्सवादी कमुनिस परटी के सेंट्रल कमिटी मेंबर कमरेट जेपी गावित रहेंगे और मार्क्सवादी कमुनिस परटी के मले कमरेट विनूद निकोले रहेंगे तो वो सवाल भी हल हो जाएगा दूसरी जो एक प्याज का भाव बनारी की बात थी जब हमारा लॉंग मार शुरू हुआ तो एक रुपए अभी सरकार नहीं किया था अभी सरकार ने हर क्विंटल के पीछे 350 रुपए अनुदान देने का निर्णा जाहिर किया है और वैसा कल लेखित रुप में उन्होंने आ श्वासन दिया है साथ में 80,000 किसानों का कर्ज माफी का सवाल पेंडिंग था उसको भी सरकार ने मानने ता दिया है साथ में ही जो प्याज आने वाला है उस टाइम में भी भाव गिरते हैं तो उसको जो क्या करना चाहिए उसके बारे में उसका उपाई सोझाने के लिए कम कमरेड आजित नौले वो कमिटी में रहने वाले तो किसानों के उपज को सहीद मिलना चाहिए इसके लिए सरकार ने इंटर्वेंशन करना चाहिए उसके इसके बारे में उन्होंने मान लिया है और उसमें सकारात्पग भुमिका लिया है इसके लवस रमीकों को सवाल थे कि पहले किसान मार्चrob शुजस में किसानों मजदूरों के भी सवाले उन्हों क्या इसके लिए बहुत ही है जब यह पुरा चर्चाह हो रही हुए है हमने कामगार हो कोटे भी सबाल सरकार के सामने रखे थे आंगंवारी आशा करमचारी उनके सवाल थे उनको मांदन बढ़ क के बात थी तो उन्होंने अपने मांगों के उपर विचार करके पंद्रासो रुपए आश्या कर्मचैरियों कॉपए बढ़ाने का निरनय किया है यह बहुत बड़ी बात है अंगनवाणी कर्मचैरियों को ग्रैचूरूटी लागो करने का बात हमने हुआ नियौसiselaching पेज़त तो उसके बारे में पॉसिटिव हूए हम थोड़ा अब्ध्यस करके उसके बारे में निर्नेक करेंगे क्योंकि सुप्रिम कोर्ट है इसके बारे में डिसील्यन है तिशनी बात था महाराष्टरा में पुरह देश में और और contract labor की बहुत सोशन होता है उनको minimages नहीं मिलता है यह साई प्रविडेंट फंड नहीं मिलता है और ठेकेदार लोग उनके बहुत सोशन करते हैं principal employer भी सोशन करता है तो यह बात हम ने रखी थी तो आभी उसके बारे में भी निरणा हुआ है कि contract कामगार को उनका वेतन उसक के बारे में सरकार सोचेगी और बाकी जो भी कानून है यह साइप प्राविडेंट फंड से लेके बोनस तक सभी कानून का लाब उनको मिलगा इसके लिए व्यवस्ता की जाएगी ऐसा भी लिखीत रूप में आश्वासन अभी इस मोर्चे के बाद मिला है तो कामगारों के इस बोलाएकि 3 महीने के अंदर हम इसका अभ्यास करने के लिए एक समीती रखा है और हम इसमें सकारात्मक है तो जो भी खिसानों कि चवड़ा और कामगारों की चवड़ा मांगे थी हर एक मांग के बारे में आगे हम आये हैं और इसका अमल करने के लिए यह लाग मार्क्टी उनको बात दे किया है पांच अपरेल को भी एक बड़ा मोचा दिली जाना उसकी क्या सत्यारियां सीटू में मजदूर क्लास के बीच में महाराश्ट्र में पांच अपरेल की मजदूर किसान संगर शिराली के बहुत जबरदस्त तैयारी है हमारे सियाइटू की तरफ से कम से कम सत्रा हजार वरकर किसान सबे की तरफ से भी पांच हजार से ज़्यादा किसान और खितमदूर यूनीन की तरफ से तीन हजार से ज़्यादा खितमदूर यह मोर्चमे संगर शिराली में सभागी होने ओने लोगों का रेलिवे का टिकेट बुक लीटिक बनी गई है और गाउं गाउं में बस्ति बस्ती में प्रचार चालू है लाखो की संख्या में पत्रक बाटे जा रहे हैं चोग सबा चालू है मिटिंगे चालू है और इस तरह के जबरदस्थ वातावरन के अंदर सरकार जियो कामगार करमचारी विरोधि निती है उस सरकार ने पहला ऐसा किसान Μोर्चा निकला जिसमें सरकार ने ometer साथ साथ जो कर्बी आसा कर्मी और आगनवाडी कर्मी उनके मांदेमtał मढवतरी की बात कीogen इसके साथ साथ जो कॉंट्रेक्त रम चारी है इनके भी अगे सर्बिसे योग करने की मांग्र और इसके अलावार सरकार ने इनको मैदान Co के लिए फिरी Me बड़ी संख्या में लेके आएंगे और इस बार फिर पीछे से नहीं अटेंगे अभी के लिए बस इतना ही देखते रहें न्यूस क्लिक धन्यवाद